हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एसएससी chandigarh PRT का जो एग्जाम हुआ है उसके Answer key, जनरल नॉलेज का जो पार्ट आया था General awareness का, उसके Answer key देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय ने रमन मैग्सेसे अवार्ड 2018 प्राप्त किया? तो रमन मैग्सेसे 2018 दिया गया है भारत वटवानी एवं सोनम वांगचुक को। नेक्स्ट देखिए, राज्य व्यवसाय सुधार के मूल्यांकन 2018 में कौन सा राज्य ईज ऑफ डूइंग बिजनेस श्रेणी क्रम में शीर्ष पर है? तो राइट आंसर होगा आंध्र प्रदेश, सॉरी आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट देखिए, chat enabled help desk service कार्यक्रम आस्क दिशा को प्रारंभिक आरंभ करने में निम्नलिखित में से कौन सा पहला और एकमात्र भारतीय सरकारी निगम है? तो राइट आंसर है आईआरसीटीसी। ठीक है, आईआरसीटीसी ये किससे है? रेलवे से रिलेटेड है। फुल फॉर्म है इसकी Indian Railway Catering and Tourism Corporation. ठीक है, अगला देखिए, इसरो के पहले मानव स्पेस फ्लाइट कार्यक्रम गगनयान पर सहयोग के लिए किस दिशा ने भारत के साथ संधि हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर है फ्रांस। नेक्स्ट देखिए, चागोस द्वीप जो कि हालिया समाचारों में है, निम्नलिखित में से किन देशों के बीच विवादित द्वीप है? तो राइट आंसर होगा यहां पे 65 का Mauritius and United Kingdom. Next देखिए, नए नाम से जाना जाने वाला शहर प्रयागराज किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। तो प्रयागराज जो है ये यूपी में है और किसका नाम बदलकर किया गया प्रयागराज? इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज किया गया है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसे ओडोमीटर द्वारा नापा जाता है? दूरी, ऊंचाई, दबाव या वेग? ओडोमीटर द्वारा नापा जाता है डिस्टेंस को, दूरी को। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी महिला वैज्ञानिक ने रसायन शास्त्र में 2018 नोबेल पुरस्कार जीता? रसायन शास्त्र में 2018 का नोबेल पुरस्कार जीता है फ्रांसिस एच अर्नोल्ड ने। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस फिल्म को ऑस्कर 2019 के भारतीय आधिकारिक प्रवेश के लिए चुना गया है? तो राइट आंसर यहां पे होगा विलेज रॉकस्टार्स। अगला देखिए, भारतीय स्पेस अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा हाल ही में 30 अन्य विदेशी सैटेलाइट के साथ कौन सा पृथ्वी निरीक्षण सैटेलाइट प्रक्षेपित किया गया है? राइट आंसर है एच वाई सिस। ठीक है, अगला देखिए, गौर सरकार ने स्कूल के विद्यार्थियों को कितनी भारतीय भाषाओं की पहचान कराने के लिए 22 नवंबर 2018 को भाषा संगम नामक विशेष कदम उठाया? तो राइट आंसर होगा 22 भाषाओं का।
ठीक है, भारत की तरफ से तीर्थ यात्रियों के लिए डेरा बाबा नानक भारत एवं करतारपुर पाकिस्तान गलियारे की आधारशिला किसने रखी थी? भारत के उपराष्ट्रपति ने रखी थी। कौन है उपराष्ट्रपति? वेंकैया नायडू। अगला देखिए, वर्ष 2022 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की कौन सा देश मेजबानी करेगा? तो राइट आंसर होगा भारत। अगला देखिए, पुरुषों के हॉकी वर्ल्ड कप 2018 की भारत के किस राज्य ने मेजबानी की? हॉकी वर्ल्ड कप 2018 की पूछी है तो राइट आंसर होगा उड़ीसा। नवंबर दिसंबर 2018 के दौरान भारत के कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए? तो विधानसभा चुनाव हुए 5 राज्यों में। ओके, तो ये थी Answer key। Thank you so much.